नमस्कार, आज इस वीडियो में हम जानेंगे उपले से लिक्विड फर्टीलाइज़र बनाने का प्रॉपर तरीका। हम सीखेंगे उपले से बना फर्टीलाइज़र कितना फ़ायदेमंद है, साथ ही साथ पौधों में लिक्विड फर्टीलाइज़र जो हम बनाएंगे कब और कितना प्रयोग करना चाहिए, आखिर में क्या उपले से बना फर्टीलाइज़र वास्तव में काम करता है, ये देखेंगे। दोस्तों, आप हैं चैनल Home Garden पर, मैं हूं रविंद्र, और अगर आप पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, कुछ समय पहले मैंने यूट्यूब पर अपने साथी यूट्यूबर की एक वीडियो देखी जिसमें उन्होंने उपले से लिक्विड फर्टीलाइज़र बनाना बताया है। वीडियो बहुत ही उपयोगी थी, मुझे काफ़ी अच्छी लगी, तो मैंने सोचा क्यों ना इस वीडियो को और परफेक्ट किया जाए, जो चीज़ें उनसे रह गई हैं मैंने इसमें ऐड की हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा और हम क्रम वाइज आपको बताएंगे। सबसे पहला स्टेप है कि आप जो लिक्विड फर्टीलाइज़र बनाने के लिए उपला प्रयोग में लेंगे वो ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा तीन या चार महीने पुराना ही उपला प्रयोग करें, क्योंकि ज़्यादा पुराना उपला में जो गोबर होता है उसमें जो है पोषक तत्व बिल्कुल नहीं रहते या कम रह जाते हैं, तो ज़्यादा पुराना उपला प्रयोग नहीं करना है। दूसरी सावधानी रखनी है कि उपला जब आप पानी में डालेंगे उससे पहले उसे अच्छे तरीके से हिला लीजिए, क्योंकि उसमें बहुत सारे कीड़े मकोड़े हो सकते हैं जो काफ़ी जहरीले भी होते हैं या फिर हमारे जो पौधे हैं उनमें वो बीमारियों का प्रकोप ला सकते हैं। तो फर्टीलाइज़र बनाने से पहले उपले को सबसे पहले आपको अच्छे तरीके से ठोंक लेना है कहीं ज़मीन पर, जिससे उसमें जो भी दीमक या कीड़े मकोड़े हैं वो दूर हो जाएं। अब जो अगली सावधानी रखनी है वो है उपले को कम से कम दो से तीन घंटे की तेज़ धूप लगानी है। ये तेज़ धूप हम इसलिए लगाएंगे कि उपले में बहुत सारे बीमारियों के कीटाणु हो सकते हैं या दीमक या और भी जो कीड़े हैं वो हो सकते हैं, तो धूप से वो निकलकर बाहर चले जाएंगे। तो ये भी बहुत ज़रूरी चीज़ है। और अब उपले से फर्टीलाइज़र बनाने की प्रक्रिया शुरू हो गई। हमने एक जो है टब लिया हुआ है प्लास्टिक का, प्लास्टिक का ही बर्तन यूज़ करना है और जो उपला आप प्रयोग करने वाले हैं वो आपके सामने है। यहाँ पर सावधानी ये रखनी है कि अगर उपले का वज़न लगभग आधा किलो के बराबर है तो आप उसका दस गुना यानी कि आप लगभग पाँच लीटर जो है पानी प्रयोग करेंगे। अगर आपका उपला एक किलो का है तो लगभग दस लीटर पानी में आप लिक्विड फर्टीलाइज़र बनाएंगे। कम ज़्यादा मात्रा करने पर जो है जो फर्टीलाइज़र बनेगा उसके पोषक तत्वों का जो अनुपात है वो ख़राब हो जाएगा और फिर वो हमारे पौधों के लिए उतना लाभकारी नहीं होगा।
तो मैंने पानी लिया है। उपले पर वज़न हमने इसलिए रखा है कि हमारा आ, कम पानी में ही काम चल जाए, हमें ज़्यादा पानी प्रयोग ना करना पड़े। तो ये देखिए, मेरे जो आ, मैंने पत्थर रखे थे वो काम नहीं कर रहे हैं क्योंकि पानी ज़्यादा हो गया है और उपला तैर रहा है। तो मैं एक ईंट का वज़न इसके ऊपर रख दूंगा जिससे उपला इसमें दबा रहेगा। और अब हम इसे कम से कम बारह से लेकर चौबीस घंटे के लिए ऐसा ही छोड़ देंगे। इसमें से धीरे धीरे जो पोषक तत्व हैं वो रिस कर हमारे पानी में आ जाएंगे और एक बढ़िया organic लिक्विड फर्टीलाइज़र बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ सावधानी ये रखनी है कि आप इसे खुले में रखिए, कोई अंधेरे में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। खुले में रखिए इस चीज़ को और इसे ऐसा ही छोड़ दीजिए। तो चलिए हम इसे छोड़ देते हैं और 24 घंटे बाद देखेंगे। लगभग 20 घंटे बाद उपले से हमारा लिक्विड फर्टीलाइज़र बनकर तैयार हो गया है। यहाँ मैं आपको ये बता दूं कि उपला गोबर से बना होता है और गोबर खाद में जो है कार्बनिक पदार्थों की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास भरपूर मात्रा में होता है। तो ये लिक्विड फर्टीलाइज़र हमारे पौधों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। और आप इस लिक्विड फर्टीलाइज़र को अगर अपने पौधों में यूज़ करना चाहते हैं तो सीडलिंग को छोड़कर, छोटे पौधों को छोड़कर जो हम बीजों से उगाते हैं उन्हें छोड़कर आप इन्हें किन्हीं भी पौधों में यूज कर सकते हैं। चलिए हम इसे प्रयोग करके दिखाते हैं। आपको प्योर लिक्विड फर्टीलाइज़र लेना है क्योंकि हमने पहले ही इसमें सही मात्रा, सही अनुपात में पानी मिलाया हुआ है, अलग से पानी मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं इसे अपने अगैब में यूज़ करने वाला हूँ। आप अपनी सब्जियाँ जैसे बैगन, भिंडी, करेला, लौकी, तोरई, किसी में भी इसे यूज़ कर सकते हैं। फूलदार पौधे जैसे गुलाब, गुलहड़, मोगरा, चंपा, रात रानी या डहेलिया, जिस भी पौधे में आप यूज़ करेंगे ये बेनिफिट करेगा क्योंकि ये organic fertilizer है और ये आपके पौधों को हमेशा बढ़िया बनाएगा। महीने में अधिकतम तीन बार इसे यूज़ कीजिए, उससे ज़्यादा नहीं। और जब भी आप यूज़ करें तो वाटरिंग थोड़ी सी कम कर दें क्योंकि इसमें पानी की मात्रा पहले से है। अब बात करेंगे कि उपले से बना लिक्विड फर्टीलाइज़र वास्तव में काम करता है। तो मैं तो काफ़ी समय से कंपोस्ट ही यूज़ करता रहा हूँ दोस्तों, तो मेरे तो पौधे सभी इनसे ही चलते हैं। तो जी हाँ, ये बढ़िया काम करता है। तो आखिर में इतना ही कहेंगे कि आप भी अपने घर पर उपलों से बहुत ही बढ़िया organic fertilizer बना सकते हैं और अपने पौधों में प्रयोग कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपको कोई समस्या है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।